जैसा कि हमें पता चला है कि बार ग्रस्त हो जाता है यहां का एरिया यहां का इलाखा Yayla का जिससे खेती को काफी नुक्सान होता सब तो हमारे साथ एक बाबा है इसे जानने की कोशिश करें क्या क्या परभाव पड़ता है जब बाड आ जाती है जब बाड आ जाती है इधार की तरफ देखो आगे चलका सारी खेती मरी हुई है और जब राष्टे को लिखड़ते हैं तो गाड़ी उल्टे जाती है और पैर के करना पड़ता हमें सबसें जिके पुलिया की भी है अचा पुलिया की जगह है क्या इससे पहले आप लोगों ने आवाज उठाई थी या नहीं आवाज उठाई थी दूसरे पर दान जीते हो करें के बनवाएंगे बनवाएंगे उनसे नहीं बन चुकी और अब फेर सोच र होई कि यह ऺश 1950 की बन चाप ने जाने कंसोरी पुलिया होगी या फिर जो परकोफ होता है उससे बचाशने का उस्से बचासरा बजाएंगंगे और नहीं पचाने गए इसमें अब भी इतना पानी है मुझे बगल ठाई nostro है नहीं समझ में एघ होती ह infect और आगे पुलिया है और इधर पानी भरा हुआ है तो खेती की तरफ खेती का ज्यादा नुक्षान होता होगा तो कि आने जाने में भी समस्या होती है तो क्या पुलिया बनने से सही हो जाएगा पुलिया बनने से इतना हो जाए कि जो मत्टी पर जाएगी उसके उपर पानी क इसका मतलब आप आपकी घंड्रूद मैं इन काफी नुक्सान हो जाता है और ये मुवावज़े की मांग कर रहे हैं क्योंकि बहुत ही मेहनत करने के बाद जाके फसल लुकती है और जब बाहरे आ जाती है तो सारी फसले नश्ट हो जाती है जिसे किसानों को बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ता है जन्वार ताइज की सभी खवर को लगतार देखने के लिए चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, और शिये जरुल कोई धन्यवाद जन्वाद है